आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
थाना के अरतौनी गाँव में विवाहिता का शव कमरे में मिलने से सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुँची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। गुरुवार रात से गायब चल रहे पति पर हत्या की शक की सुई घूम रही है। फिलहाल पुलिस गहनता के साथ जाँच पड़ताल कर असलियत जानने की कोशिश कर रही है।
अरतौनी सिकंदरा में विवाहिता का शव कमरे में मिलने से गाँव में सनसनी फैल गई। बताया गया है कि धर्मेंद्र ने अरतौनी में कई दिन पूर्व इस्लाम के मकान में किराए पर कमरा लिया था। गुरुवार को 12 बजे के करीब धर्मेंद्र अपनी पत्नी किरण को कमरे में छोड़कर मकान मालकिन से कहकर चला गया था कि मेरे परिवार में झगड़ा हो गया है, कुछ देर में लौट कर आता हूँ।
मैं रात को करी, मेरी तबीयत ख़राब थी, मुझे उल्टियाँ हो रही थी, तो मैं जाके लेटी थी जब तक इसकी इसकी आवाज़ आई लड़के की, धर्मेंद्र की, मेरे पास के बहन जी बहन जी, यहाँ जाल पे से मुझे आवाज़ दे रहा कि बहन जी बहन जी, मैंने की क्या हुआ? तो कहने लगे कि बहन जी हमारे उधर घर पे लड़ाई हो गई है और मुझे ज़रा देर के लिए जाना है, तो सुबह समझा बुझा के उन्हें मैं आ जाऊँगा। मैंने कहा ठीक है, कितनी देर में आओगे? तो बोला कि मैं थोड़ी देर में आ जाऊँगा, उन्हें समझा बुझाए आऊँ।
कितने बजे की बात है ये?
करीब बारह बजे की, दो चार मिनट ऊपर नीचे होगा, लेकिन बारह बजे का टाइम था।
जी जी।
मैंने कहा देख के आऊँ आवाज़ क्यों नहीं आ रही। मैंने कहा किरण पानी वानी भर ले। तो मैं ऊपर आई तो इधर बाहर से कुंडी लगी हुई थी, ये गेट में कुंडी लगी हुई थी। मैंने कहा शायद ये सो रही होगी, तो मैंने कहा लाओ इसे जगा दूँ। तो मैंने कुंडी खोल के मैंने ऐसे आवाज़ दी, किरण किरण, तो इसने आवाज़ नहीं दी। उसके बाद फिर मैंने इसे ऐसे करके टच किया तो कोई कुछ नहीं मतलब बोली वो। फिर मैं एकदम अपने प्लॉट इधर गई, अपने ससुर जी के पास, जेठानी के पास, उन लोगों को सबको बुला के लाई। बाकी फिर पुलिस वुलिस को फ़ोन किया, बस इतनी जानती हूँ
तो क्या झगड़ा होता था इन लोगों में?
कोई झगड़ा नहीं था, कुछ नहीं था। अगर होता, ये भी तीन चार दिन हुए हैं मुश्किल से।
कितने दिन पहले आए थे आपके मकान?
धर्मेंद्र के चले जाने के बाद मकान मालकिन शबाना गेट खोलने की वजह से धर्मेंद्र के लौटने का इंतजार कर रही थी, लेकिन वो नहीं आया। शुक्रवार को सुबह 11 बजे तक किरण पानी भरने के लिए नहीं पहुँची तो शबाना किरण से पानी भरने की कहने के लिए गई। कमरे के बाहर से कुंडी लगी देखकर शबाना अंदर पहुँची तो किरण मृत हालत में मिली। किरण की नाक से खून निकल रहा था, ये देखकर मकान मालकिन घबरा गई और अपने परिजनों को इसकी सूचना दी।
जो धर्मेंद्र रहता है वो उधर से आगे ने वो हॉल पड़ता है उसकी गली में।
बोदला पे। अच्छा तो यहाँ किराए पे रह रहा था।
हाँ वहीं पे रहता है ना किराए पे यहाँ तो दो साल से किराए पे रह रहा है जी। जाके घर में रहता था पहले तो। कहा जा मनीष के घर में रहा दो साल तो किराए पे।
अच्छा।
जब मनीष से झगड़ा हो गया था जब मनीष ने माथे उठा दिया था फिर भी जी एक महीना यहाँ पे रह के गया था। फिर हम जो ना मकान जबरई से जी यहाँ लिया था।
तो क्या लग रहा है कि इसका कैसे हत्या हुई है? धर्मेंद्र हत्या की है क्या हुआ है?
पता नहीं है मुझे जाना धर्मेंद्र न मारी है कि मनीष लोगन न मारी है मुझे नहीं पता है इस बात का।
कोई चोट के निशान है शरीर पे देखा था?
कोई निशान नहीं है मेरी लड़की का जू।
अच्छा।
मेरी लड़की का कोई निशान नहीं है मच्छर का सा दाग भी नहीं है बदन में।
सूचना मिलने पर सिकंदरा थाने की पुलिस मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने मकान मालिक के साथ रेशमा से जानकारी हासिल की और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतका की मां रेशमा का कहना था कि धर्मेंद्र अपनी पत्नी के साथ अरतौनी में कुछ ही दूरी पर किराए पर रहता था। उस मकान मालिक से झगड़ा होने के बाद तीन चार दिन पहले ही यहाँ किराए पर कमरा लिया था। रेशमा का कहना है कि पता नहीं किरण की किसी ने हत्या की है, लेकिन रात को पति धर्मेंद्र के चले जाने पर शक की सुई उस पर घूम रही है। फिलहाल पुलिस का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद मौत का कारण स्पष्ट होगा। इसके बाद मुकदमा लिख दोषियों के खिलाफ गिरफ्तारी की जाएगी। किरण की मौत के बाद परिवारजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।